मैं Pandit Ameresh Bhatt, target with alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से आप सभी हिंदी साहित्य अनुरागियों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। एक खुशखबरी है, वो खुशखबरी हम लोगों के कैरियर को लेकर के है जो आई है और उसके बारे में हम आपसे चर्चा करने चल रहे हैं। पीछे आप लोगों के सामने थंबनेल लगा है। थंबनेल को आइए जो मैंने आपको पॉइंट लिखवाए हैं इस पर हम चर्चा करें। हमारे सामने ये जो दो पॉइंट हैं, जो एक खुशखबरी है, इसको हम व्याख्या कर रहे हैं। खुशखबरी ये है कि पहला पॉइंट है आयोग का गठन हुआ पूर्ण, और दूसरा है कब तक हो सकता है एग्जाम, जो आपके लिए एक महत्वपूर्ण बिंदु भी है। हम जब से फॉर्म फिलअप किए हैं तब से लेकर के एक ही आप लोगों का प्रश्न रहता है कि सर एग्जाम कब तक होगा, एग्जाम कब तक होगा। इसका उत्तर हम लोगों के पास भी एग्जैक्ट कोई आंसर नहीं रहता है कि जिसको हम आपको दे सकें। लेकिन एक आशा की किरण बनी है आयोग को गठन को लेकर के, एग्जाम को लेकर के। हालांकि मैं पहले से कहता आ रहा हूं, वही बात मैं आपको बताने चल रहा हूं। आयोग के गठन की जो प्रक्रिया है वो पूर्ण हुआ, यानी कब आप ये जान लीजिए कि पूर्ण तो हो गया है, लेकिन अभी भी उसमें बहुत सारी खामियां हैं, उसमें बहुत सारी बातें हैं कि जिसको वह पूर्ण करने में थोड़ा सा अब बहुत समय नहीं लगेगा, बहुत वक्त नहीं लगेगा। संस्था ने जो बैच लॉन्च किया है उस बैच के बारे में आप जान लीजिए। मैं वो बातें आपको बता रहा हूं कि यहाँ उत्तर भारत की सर्वश्रेष्ठ संस्था है जो आपका TGT PGT का बैच हम लोग बड़े बखूबी से अपने पूरा किए हैं और अच्छी तरीके से आपको प्रैक्टिस भी करवा रहे हैं। संस्था ने आपको अगर अभी भी आप चाहते हैं कि हमारे प्रैक्टिस बैच में लेना, हमारे रिकॉर्डेड लाइव बैच में लेना, अगर आप चाहते हैं कि अभी से रिवीजन करना चाहते हैं, जो लोग पढ़ चुके हैं वो लोग रिवीजन के लिए, या जो लोग आगे की प्रक्रियाओं के लिए हमसे जुड़ना चाहते हैं, तो एंट्री नंबर ये है हमारा, इस पर आप व्हाट्सएप कर दीजिए और हमारी टीम आपसे संपर्क कर लेगी। अगर इस पर नहीं, आप अन्य जानकारी चाहते हैं, जो भी डिटेल इसके बारे में TGT PGT के बारे में जानकारी चाहते हैं, तो ये आपका नंबर रहा, इस पर भी आप कॉल करके अपनी जो भी समस्या है या जो परेशानी है, जो क्वेरी है, उसको आप पूरा कर सकते हैं।
संस्था, आप जानते हैं कि संस्था में सभी बैचेज चल रहे हैं और आपको पता भी है सारे शिक्षक जो है इस पर काम भी कर रहे हैं। ये जितने भी महनीय शिक्षक हैं वो सभी आपके साथ जुड़े हुए हैं और अपने अपने बैच को लेकर के वो बड़ी अच्छी तरीके से काम भी कर रहे हैं और आप लोगों का प्यार भी वह मिल भी रहा है, यानी लगातार आ भी रहा है। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं कि जो अभी एडमिशन ले रहे हैं, वो इसलिए भी एडमिशन ले रहे हैं कि हम अगर जिनकी तैयारी पूर्ण हो चुकी है वह रिवीजन के लिए ले रहे हैं। इसके अलावा जो संस्था ने आपको 2500 प्रश्नों को कराने का वादा किया है उसमें भी उनकी भागीदारी हो रही है और वो हमारे साथ जुड़ करके अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर रहे हैं। हमारी संस्था में ये रनिंग बैच चल रहे हैं। अगर आपके परिचित, आपके दोस्त, मित्र, यार जो भी हों, अगर वो लेना चाहते हैं, ये हमारे रनिंग बैचेज हैं, इसमें भी आपका स्वागत है। और मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ जुड़ करके एक अच्छे तरीके से अपने जीवन को मुख्य धारा में जोड़िए। ये हमारे रनिंग बैच है। अब मैं आता हूं कि आपसे जो मैं थंबनेल लेकर के आया था उसके प्रमाण की हम बात करते हैं। अभी जो आपके सामने ये पेपर है, आप इसको देखिए कि सबसे भारी भरकम होगा नया शिक्षा आयोग। ये आपके पेपर की कटिंग है जिसके आधार पर हम आपसे बात कर रहे हैं। इसमें लिखा यह है कि आपको 24 जुलाई के पहले आयोग के गठन की उम्मीद है, लेकिन जो ये पेपर की न्यूज है, इस पेपर की न्यूज 24 जुलाई जो दे रहे हैं, इसकी जो हमने बात किया है, जो उभर कर बातें आई हैं, वो ये हैं कि यह जो डेट होगा, अगर मैं बात करूं यहां पर, इस पर बात करूं तो एक मैं डेट दे सकता हूं यहां पर, ये कब तक लगभग ये पूर्ण होगा। ये पूर्ण होगा आपका, मुझे जो लगता है कि जो आपका ये आयोग है, यह आयोग जो है यह 10 अगस्त तक, 10 अगस्त तक यह आयोग कंप्लीट हो जाएगा। यानी 10 अगस्त तक का आयोग का पूरा प्रोफार्मा यह कंप्लीट होकर के आपके सामने आ जाएगा। ये ध्यान में रखिएगा, आयोग अब अपनी प्रक्रिया को तेज कर दिया है और 10 अगस्त तक लगभग लगभग वो सामने आपके आ जाएगा। यानी अगर हम मानकर चलें कि अगस्त महीने में वो पूरा का पूरा अपना आयोग कंप्लीट कर लेगा, अध्यक्ष के साथ साथ सदस्यों को भी वो कंप्लीट कर लेगा। तो ये मानकर चलिए कि आपका अगस्त में, अभी आपका जुलाई चल रहा है, मैं पूरा अगस्त मान लेता हूं कि अगस्त में आपका पूरा यह आयोग जो है इसका गठन हो जाएगा। आयोग का गठन कब तक पूरा हो जाएगा? यानी सदस्य से लेकर के अध्यक्ष तक अगस्त में यह पूरी संभावना है कि आपके आयोग का गठन पूर्ण हो जाएगा। एक चीज, दूसरी बात यह है कब तक एग्जाम होने की उम्मीद है। मैं आज से नहीं, अगर मेरे वीडियो देखें तो मैं बहुत दिनों से आपको बता रहा हूं कि अगस्त में ये पूर्ण जब होगा तो सितंबर और अक्टूबर, यानी मैं कह रहा हूं कि आपको अक्टूबर या नवंबर, अक्टूबर या नवंबर, यानी अक्टूबर से स्टार्ट होकर के आपको नवंबर तक आपका एग्जाम कभी भी हो सकता है। यानी अक्टूबर और नवंबर में, या तो अक्टूबर लास्ट और नवंबर फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम होने की पूर्ण उम्मीद है। तो ये मानकर चलिए अपनी तैयारी को आप पूरा कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि मेरी तैयारी कहीं से कमजोर है या हमको ये लगता है कि अभी कुछ और अधूरा है, तो उस अधूरेपन को पूरा करने के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। जो हमारे recorded live based doubt session चल रहे हैं उसमें भी आप भागीदार कर सकते हैं। और 2500 प्रश्नों की जो श्रृंखला है उस श्रृंखला में सभी शिक्षक अपने अपने सेगमेंट को लेकर के वह आपके सामने हफ्ते में आपके समक्ष प्रत्येक दिन अलग-अलग शेड्यूल है उन उन सब्जेक्ट का, उसको लेकर के वो उपस्थित होते हैं और आपसे कराते हैं और क्लास में भी वो आपसे बात करते हैं। तो 2500 प्रश्न तो आपके चलेंगे। जिस दिन 2500 प्रश्नों की श्रृंखला पूरी हो जाएगी उस दिन हम आपको एक नए रूप में आएंगे, यानी पुनः जो है हम प्रश्नों की श्रृंखला स्टार्ट करेंगे और आपसे हम जुड़ेंगे। तो ये अभी जो खुशखबरी मिली, जो हमको लगा एक आपके लिए एनर्जी का काम करेगा, तो बहुत ही अच्छी, कम से कम इतना तो हो आयोग का गठन हो जाए। तो ये मानकर चलिए कि आयोग अगस्त में, मुझे लगता है गठन जो 10 अगस्त तक हो जाएगा, यानी अगस्त में अध्यक्ष से और मेंबर तक आपको कंप्लीट हो जाएगा। अक्टूबर नवंबर में पूर्णतः, यानी इतना कह सकता हूं कि आपका एग्जाम हो जाएगा और निश्चित तौर पर हो जाएगा। तो इसी को आधार बना करके अपनी तैयारी को आप धार दीजिए। और पुनः जाते जाते मैं ये कहूंगा कि आप कभी भी अपने आप को विचलित मत करिएगा, अपने आप को हमेशा ऊर्जावान रखिएगा, क्योंकि अब वह समय आ गया है कि जब आप अपने सपनों को पंख दे सकते हैं, आप अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। तो अपने स्वप्न को पूरा करने के लिए जी जान से एकदम लग जाइए, यह पूरी संस्था आपके साथ है। तब तक के लिए पुनः अगर कोई सूचना मिलती है, ऐसी खुशखबरी, अच्छी सूचना मिलती है, तो मैं आपके सामने प्रस्तुत रहूंगा आपको बताने के लिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत प्यार, आशीर्वाद। पुनः मुलाकात होती है, तब तक जय हिंद।